धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शिव तांडव स्तोत्र का पाठ करने से जहां भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है, वहीं जीवन में सुख-समृद्धि, वैभव, ऐश्वर्य, धन-दौलत, मान-सम्मान आदि प्राप्त होता है। शिव तांडव स्तोत्र का पाठ रोजाना करने से भगवान शिव बल बुद्धि का आशीर्वाद देते हैं। कहा जाता है कि शिव तांडव स्तोत्र पाठ की रचना भगवान शिव के परम भक्त राक्षस राजा रावण ने की थी। पूरे ब्रह्मांड में भगवान शिव के परम भक्तों में रावण सबसे पहले स्थान पर बताए जाते हैं, जिन्होंने शिव की आराधना और पूजा करने के लिए बहुत से जप तप और साधनाएं की हैं। शिव तांडव स्तोत्र के महत्व को लेकर हमने हरिद्वार के प्रसिद्ध ज्योतिष आचार्य श्रीधर शर्मा शास्त्री से बातचीत की।
शिव तांडव एक बहुत ही अच्छा स्तोत्र है जिसकी रचना लंकाधिपति दशानन रावण जी ने की है, जो उस समय के उद्भट विद्वान थे, महापंडित थे। ये दुर्लभ है और इसकी जो संस्कृत भाषा बहुत ही कठिन भी है। तो जैसा कि मैं एक पंक्ति के द्वारा बोलता हूँ, पहले जो जहाँ से शिव तांडव प्रारंभ होता है, जटा कटाह संभ्रमं भ्रमन निलिम्प निर्झरी विलोल वीचि वल्लरी विराजमान मूर्धनि, यहाँ से प्रारंभ होता है और इसकी सभी पंक्तियाँ मिला करके 67 पंक्तियाँ होती हैं और इसमें बहुत ही सुंदर वर्णन महाराजा रावण के द्वारा किया गया है। साथ ही इसकी जो संस्कृत है इतनी कठिन है कि हम इसका अगर जब पाठ करते हैं तो हमारा पेट भी दुखने लगता है और हमें पसीने भी आ जाते हैं, क्योंकि भाषा में बड़ी ही क्लिष्टता है। और इसका एक लाभ बहुत है, क्योंकि अगर हम शिव तांडव स्तोत्र का पाठ कर रहे हैं, हमें लक्ष्मी की प्राप्ति होती है, हमें धन धान्य की प्राप्ति होती है, हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है। साथ ही हमें हमारे अंदर मानसिक शक्ति, बौद्धिक शक्ति और सभी प्रकार से हमें बहुत प्रकार का लाभ होता है और हम निरोग भी रहते हैं। तो शिव तांडव को हमें शाम के समय अवश्य ही करना चाहिए, क्योंकि इसका हम सभी पाठ पूजा को हम पूरा संपूर्ण कर लें, उसके बाद में रात्रि में प्रदोष काल में इसका हम पाठ या स्तोत्र को हम पूरा पढ़ सकते हैं और उसको नित्य प्रति पढ़ें, क्योंकि शिव तांडव को पढ़ने से लक्ष्मी प्राप्ति अवश्य ही होती है। जैसा कि इसके हमारे अंतिम श्लोक में भी बतलाया गया है, पूजावसान समये दशवक्त्र गीतम यह शंभु पूजन मिदम पठति प्रदोषे तस्य स्थिराम रथ गजेंद्र तुरंग युक्ताम लक्ष्मीम सदैव सुमुखिम प्रददाति शंभो। अर्थात भगवान भोलेनाथ ऐसे व्यक्ति को जो शिव तांडव का पाठ करता है उसको स्थिर लक्ष्मी प्रदान कर देते हैं, अर्थात उनके पास लक्ष्मी हमेशा ही आती रहती है। और शर्त यह है कि मनुष्य को अपने आचरण अच्छे रखने चाहिए और विधि विधान से अपने आचरणों को अच्छा रखते हुए सायंकाल प्रदोष काल के समय नित्य प्रति इसका शिव तांडव का पाठ अवश्य करें। साथ ही भोले शंकर जी का जो ये स्तोत्र है सोमवार के दिन तो अवश्य ही करें, जिससे कि सभी मनुष्यों के ऊपर भोलेनाथ की कृपा दृष्टि बनी रहे। स्मरांतकम पुरांतकम भवांतकम मखांतकम गजांतकांतकांतकम तमंतकांतकम भजे। स्मरच्छिदम पुरच्छिदम भवच्छिदम मखच्छिदम गजच्छिदांतकच्छिदम तमंतकच्छिदम भजे।
शिव तांडव स्तोत्र में कुल 67 पंक्तियां हैं। कहा जाता है कि शिव तांडव स्तोत्र के शब्द इतने कठिन है कि उनका उच्चारण करते हुए व्यक्ति का पेट दुखने लगता है। वहीं यह भी मान्यता है कि शिव तांडव स्तोत्र का पाठ करने से भगवान शिव अधिक प्रसन्न होते हैं। Local18 के लिए ओम प्रयास, haridwar.